इसे ऐसे कहें जैसे आप इसका अर्थ लगाते हैं 4 सितंबर 2021 विश्वास की घोषना मैं घोषना करता हूँ कि मैं विशेश, असाधरन और अलोकिक हूँ मैं घोषना करता हूँ कि हर चीज के लिए बहुत देरी देई हुई है जिसे ईश्वान ने मेरे दिल में जगा बनाई है मैंने अपने आवसर के जरोकों को नहीं छोड़ा है ईश्वार की कृपा मेरे जीवन में है वा मुझे अभी तयार कर रहा है उसने अपनी योजना और उद्देश को पूरा करने में मेरी मदद करने के लिए अपनी कृपा जारी किया है यह मेरा समय है यह मेरा पल है मैं इसे आज प्रात करता हूँ यह मेरी घोषना है दिव्य स्वास्त की स्विकारोटी प्यारे पिता मैं घोषना करता हूँ आपका वचन मेरा प्रकाश और मेरा जीवन है आपका वचन मेरी आत्मा के लिए पोशन है, मेरे अंतरमन के लिए भुजन है और मेरे शरीर के लिए स्वास्त है मैं आज आपके वचन में जीता हूँ और मैं घुशना करता हूँ कि वचन का शक्ति शाली सामर्थ्य मुझे में काम करता है जैसा कि मैं वचन पर ध्यान करता हूँ और जो वचन कहता है उसे करने के लिए देखता हूँ तेरा वचन मेरे लिए वास्त विखता है और यही पाधार है जिसके द्वारा मैं जानता हूँ कि मैं कभी भी बिमार नहीं पड़ूंगा, मैं कभी भी तूटूंगा नहीं, या पराजित नहीं होंगा, आमेन मैं जैसा कहूंगा, मुझे एसु के नाम पर वही मिलेगा मैं मजबूत हूँ एसु के नाम पर, मैं स्वस्त हूँ एसु के नाम पर, मैं धन्य हूँ एसु के नाम पर, मैं शक्तिशाली हूँ एसु के नाम पर, मैं अभिशिक्त हूँ एसु के नाम पर, मैं आजाद हूँ एसु के नाम पर, मैं ईश्वर को प्रिय हूँ एसु के नाम मैं इश्वर और मानोजाती का कृपा पात रहूं एश्व के नाम पर मैं वही बोलता हूं जो मैं देखना चाहता हूं ना कि जो मैं देखता हूं एश्व के नाम पर मैं एक अनमोल बीज हूं एश्व के नाम पर मुझे अपने इश्वर के घर में अच्छी जमीन पर लगाया गया है मेरे प्रभु के दर्बार में मैं ताड के पेड की तरह पनपता हूं मैं हर मौसम में प्रचुर मात्रा में फलुद्पन करता हूं मैं पौधों के रस से भरा हुआ हूं और बुढ़ापे में भी प्रभु में हरा हूं मैं ताजा और सम्रुद होंगा मेरा पत्ता कभी यहीं नहीं मुर्जाता अर जो कुछ भी मैं इशु के नाम in हो चारता हूं संपन हो जाता हूं इसुके नाम में चीजें हमेशा मेरे लिए काम कर कर रही है मैं मसी एस vi met iOS counting अ Today करता हूं यह अपने श्री श्रेल से बात करता हूं ने मेरी आत्मा और मेरा अंतर्मन एक भौतिक शरीर में रते हैं, मेरी आत्मा मेरे अंतर्मन को आज्या देती है, मेरा अंतर्मन सुनता है, पढ़ता है और मेरे शरीर को निर्देश देता और मेरा शरीर पालन करता है, इस्वर का अभिनासित जीवन मेरे जीवन में स्पष्ट औ परिपूर्ण हो जा और मैं तुम्हें इश्वर के शद्द द्वारा संरेखित करने की आग्या देता हूं मैं अपने कांड़ा अर्था सनायू और नसों के लिए जीवन बोलता हूं मैं अपनी मान स्पेशियों और सनायू बंधन को ताकत बोलता हूं मैं अपने दिल से से बात करता हूं मैं अपनी किड्नी को परिपूर्णता बोलता हूं मेरे खून की हर कोशिका में जीवन है मेरी हड़ी जोड और उपास्थी संरेखित मजबूत और द्रिड है मेरी उंगलियां उत्कृष्ट रूप से कारे करती है मेरी आखे स्पष्ट रूप से और पूर चिक्नी और स्वंक्तु हैं मेरे बाल कोश्क कडव हो गए है कि मेरे बालों को अपने जगह में रहने की आज्याई देता हूं और जहां विकास की आश्क्ता होती है मैं अपने कोश् tमें भुधि जारी करता हूं मेरे दांत्य मसूडे जवार। और तंत्रिका और रक्त की आपूर्ती सभी स्वस्थ मजबूत और परिपूर्ण है मेरे सभी हर्मोन और न्यूरोकेमिकल ट्रांस्मिटर एक दूसरे के साथ पूर्ण सामंजस में है और अपने कार्यों को सामान निरूप से निश्पादित कर रहा है मेरा पाचन तंत्र सभी खाद्य पदार्तों को पचाने अवसोशित करने और आत्मसाथ करने में सक्षम है और चया पचे अवसिष्ट उत्पाद नियमित रूप से उत्सर्जित होते हैं मेरी प्रजनन प्रनाली पर्याप्त मात्रा और गति शिल्ता सुक्राणों का उत्पादन और जमा कर रही है। मेरी प्रज्रन प्रणाली समय पर अंडे की कोशिका का उत्पादन कर रही है। जन्म तक घ्रून की रक्षा और पोशन करती है। मेरे शरीर का हर एक अंग, हर एक कोशिका ठीक उसी तरह कारे करता है। जिस तरह से ईश्वर ने इसे कार्य करने के लिए पांकित किया है। एश्व के नाम पर मैं अपने शरीर में किसी भी तरह की खराबी और कुरूपता को रोता हूं। मेरा पूरा मान और शरीर दचना विज्ञान और शरीर क्रिया विज्ञान मसी एशु में परिपूर्ण है हालेलुया आमिन मैं जानता हूँ मैं जानता हूँ पिता इस्वर मुझे प्यार करता है मैं जानता हूँ मैं जानता हूँ पुत्र इस्वर मुझे प्यार करता है मैं मैं जानता हूं, मैं जानता हूं, पवित्रा आत्मा इश्रम मझे प्यार करता है, सालोम